तो गाइस आज की वीडियो में हम अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे डीटेक का डीटी आर 550 LW ट्राइपोट का अगर आप इसको सोच रहे हैं पर्चेस करना तो इस वीडियो को आगे तक देखते रहे हैं उसके बाद आप पर्चेस कर सकते हैं तो वीडियो को सुर्ण से लेकर लाज सकते रहे हैं मेरे ना भी मानवा आप देख रहे हैं टेक्निकल मानव य्ट्यूब चैनल वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मित बुलेगा तो गाइस यह है हमारा डीटेक का डीटी आर फाइफिप्टी एल डावलू ट्राइपोड और अगर आप इसको एमाजोन पर प्राइस तेकने जाओगे तो पन्रास रुपे इसका प्राइस है लेकिन फ्लिपकाट मैंने तेरा सो चीए रुपे में इसको पर्चेस किया है औ आप देख सकते हैं इसका प्राइस मैंने 1376 से पेमिंट किया है और बाकी जो 553 है सुपर कोईन से पे किया है और अगर आप इस बॉक्स में देखने जाओगे तो यहां पर उपर आपको ब्रेंडिंग मिल जाएगा डीटेक TTR 550 LW ट्राइपोड और आपको एक बॉक्स में आपको एक ट्राइपोड का पिक्चर देखने को मिलेगा और नीचे के तरफ को लिखा होगा पॉटेवल स्टेबल कॉम्पैक्ट ट्राइपोड और यह डाई कास्टेड मैंगने से बॉड़ी की साथ आता है ट्राइपोड और यहां पर अगर हम बात करें पीछे के तरफ त चैशन और आपको मल्टीपर्पर्फास हेड मिल जाता है विट क्विक रिलीस और मल्टीपर्पर्फर्पर्पपर्श आपको हैड़्फे डीबी कैमरों मिल जाता हए और यह ट्राइपोड मेडीन PNC है और आपको साइड में और भी कुछ स्पैसिफिकेशन मिल जाते हैं जैसे इसका weight हो गया 1200 gram जो थोड़ा जादा है और यह maximum 5 kg का weight ले लेता है और इसका legs 3 section में आता है और legs का hook का quality है वो बहुत सही है और quality में बहुत सही है तो चलिए इसको हम पहले बाहर निकालते है ट्राइपोड को और बताते हैं आपको कैसा quality है और इस ट्राइपोड के साथ आता को एक bag भी मिल जाता है जो भी बहुत अच्छा रहता है quality में काईस यह है वो bag और इसका quality सही है तो चलिए plastic पहले हटा देते हम और plastic हटाने के बाद आपको देख सकते हैं इसका quality और हैंपर देख सकते हैं साइट में एक जिप है और इसको हम पहले open करके tri-poards को निकालते हैं तो ही यहां हमेरा tripod कर आप देख सकते हैं black कार में आता है और यहां पर आप देख सकते हैं ट्राइपोड को आप देख कर ही पता लगा सकते कि इसका quality कैसा है अगर आप चार-पांसो में tripod खरीते हो तो इसका quality वैसा ही होगा अगर आप कुछ पैसे देखके ज्यादा पैसे देखके खरीते हो तो उसका quality सही होगा यहाँ पर देख सकते हैं quality बिल्कुल सही है जैसे मैंने बता दिया weight थोरा ज्यादा है और यहाँ पर आपको bubble head आपको मिल जाते है for horizontal position जो आपको बहुत smoothly काम करेगा और यहाँ पर आपक quick release head भी मिल जाते हैं जो बहुत सही है और quality तो आप देखी सकते हैं कैसा है अगर आप चाहे तो इसमें mobile भी add कर सकते हैं लेकिन आपको एक अलग से आपको एक mobile holder खलिना पड़ेगा और आप DSLR भी add कर सकते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत smooth है और इसका video sample पर आपको option मिल जाते हैं अब हम बात करते हैं quality की बारे में देखो quality बहुत सही है ज्यादा कुछ बताने का जरूरत नहीं है इस tripod की बारे में आपको देख कर ही पता लगेगा के quality कैसा है तो गाइस इस वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भुलिएगा चलि में देख नेक्स वीडियो पर थेंको जाहिद बंदिमातरम